राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय पाँच Karma Sannayas Yogo का श्लोक अट्ठाईस देखते हैं। पहला चरण य, य में अ मिक्स करेंगे, य ते मात्रा के अंदर आधा न है तो यतेन, फिर न आधा ते के साथ पढ़ लिया तो बचा द्र। द्र का क्या अर्थ होता है? द आधा, और जो द की साइड में मात्रा है वो है पूरा र। पूरे र पर छोटी ई की मात्रा लगा दी री, तो क्या बन गया? द्री। द आधा इसलिए द्री। यतेन्द्री, य पूरा वापस य में अ मिक्स कर दीजिए, यतेन्द्रिय। म में अ मिक्स करेंगे मनो, बु मात्रा छोटी है, उसके बाद अत्रा के अंदर जो आधा द और ध से धनुष जो है वो है पूरा, तो आधे द को आपको बु के साथ पढ़ना है बुध, जैसे अपन ने यतेंद्रिय में आधे न को पढ़ा ते के साथ, बिल्कुल वैसे ही बुध, और फिर पीछे बचा ध, ध पे ई की मात्रा लगा दी धी, और धी के साथ आधा है बुद्धिर। द और ध का उच्चारण क्लियर होना चाहिए कि बुद्धिर। पहला चरण रिपीट करते हैं, यतेंद्रिय मनोबुद्धिर। दूसरा चरण देखते हैं, मुंह मात्रा छोटी है, नी के साथ आधा र, मोनिर, मो, मो के साथ में क्षत्रिय। क्षत्रिय का अर्थ क्या हुआ? आधा क और श से षटकोण पूरा। मो के साथ आधा क पढ़ेंगे मोक, और श में अ मिक्स करेंगे मोक्ष। प में अ मिक्स करेंगे परा, यण, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे परायण। ण में अ की मात्रा इसलिए विसर्ग को पढ़ेंगे ह, परायण। दूसरा चरण रिपीट करते हैं, मुनिर्मोक्ष परायण। पहला और दूसरा चरण साथ में, यतेन्द्रिय मनोबुद्धिर मुनिर्मोक्ष परायण। तीसरा चरण देखते हैं, वी ग के साथ आधा च विगत, ग में अमिक्स किया विग, ते के साथ आधा च ते छा, विगतेच्छा। भय दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अमिक्स कर देंगे भय। क्रो, क्रो का अर्थ हुआ क आधा और र पूरे पर ओ की मात्रा, क्रोधो। तीसरा चरण रिपीट, विगतेच्छा भय क्रोधो। चौथा चरण देखते हैं, य, य अक्षर पूरा है, अ मिक्स करेंगे य, अ की मात्रा से विसर्ग को पढ़ेंगे ह, यह। स में अ मिक्स करेंगे सदा, मुंह के साथ आधा का मुख, त में अ मिक्स करेंगे मुक्त, एव, व में अ मिक्स करेंगे एव, स, स में अ की मात्रा इसलिए विस-, विसर्ग को पढ़ेंगे ह, स, ह। चौथा चरण रिपीट, यह सदा मुक्त एव सह। तीसरा और चौथा चरण साथ में, विगतेच्छा भय क्रोधो यह सदा मुक्त एव सह।
पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। यतेन्द्रिय मनोबुद्धिर्मुनिर्मोक्षपरायणः विगतेच्छा भय क्रोधो यः सदा मुक्त इव सः। एक बार वापस। यतेन्द्रिय मनोबुद्धिर्मुनिर्मोक्षपरायणः विगतेच्छा भय क्रोधो यः सदा मुक्त इव सः। श्लोक का अर्थ देखते हैं। जिस तत्व को ज्ञान योगी और कर्म योगी प्राप्त कर सकता है उसको ध्यान योगी भी प्राप्त कर सकता है। किस प्रकार? उसको हमने श्लोक 27 में देखा था कि बाहर के पदार्थों को बाहर ही छोड़कर हमारी आंखों की दृष्टि को नासिका के अग्रभाग या भौहों के मध्य स्थापित करके, और तीसरी चीज जो नासिका में विचरने वाली प्राण और अपान वायु है उसको समान करके। प्राण वायु जो नासिका से बाहर निकलती है और जो नासिका में अंदर प्रवेश करती है उसको कहते हैं अपान वायु। ये तीन चीजें हमने देखी थी। उसी श्लोक के अर्थ को आज का श्लोक 28 पूरा करेगा। ये हमने पिछले वीडियो में भी सुना था। तो देखते हैं आज के श्लोक में भगवान क्या कह रहे हैं। यतेन्द्रिय मनोबुद्धिर, आधा र जो है बुद्धि के बाद का विसर्ग हटने पर आया, तो यतेन्द्रिय, यत इंद्रिय मन बुद्धि, तो जिसकी इंद्रियां मन और बुद्धि वश में है। यत धन इंद्रिय, यतेंद्रिय से ये शब्द बना, तो जिसकी इंद्रियां मन और बुद्धि वश में है। मुनिर, इसमें भी आधा र मुनि के बाद का विसर्ग हटने पर आया, तो मुनि ही यानी मुनि। मोक्ष परायण, मोक्ष परायण यानी मोक्ष परायण है। आगे विगतेच्छा, विगतेच्छा का संधि विच्छेद हुआ विगत प्लस इच्छा, भय क्रोधो, विगत जिसका कुछ भी नहीं है, चला गया, क्या? इच्छा, भय और क्रोध। तो जिसके मन में न तो कोई इच्छा है, न उस इच्छा से पूरा होने में कोई भय है और न ही पूरा न होने पर किसी भी प्रकार का क्रोध है। तो जो इच्छा, क्रोध और भय से सर्वथा रहित है, यह जो सदा सदा मुक्त मुक्त एव ही सह वह, तो जो ऐसा है वही ही मुक्त है। पूरा इस श्लोक का अर्थ देखेंगे पहले, उसके बाद में दोनों श्लोक का अर्थ मिला के कैसे ध्यान योगी भी उसी तत्व को प्राप्त कर सकता है जिसको ज्ञान योगी और कर्म योगी प्राप्त करते हैं, वो सुनेंगे। तो पहले इस श्लोक का अर्थ कि जिसकी इंद्रियां मन बुद्धि वश में है, जो मोक्ष परायण है, मतलब जो मोक्ष प्राप्त करना चाहता है, एंड जो इच्छा, भय और क्रोध से सर्वथा रहित है, वह मुनि ही मुक्त है। तो पूरा 27 और 28 श्लोक में हमने क्या सीखा? बाहर के पदार्थों को बाहर ही छोड़कर भौं, नेत्रों की दृष्टि को भौं के मध्य या नासिका के अग्रभाग अग्रभाग पर स्थिर करके और नासिका में विचरने वाली प्राण और अपान वायु को समान करके, जिसकी इंद्रियां मन और बुद्धि वश में है, जो मोक्ष परायण है, यानी मोक्ष की इच्छा रखता है, मोक्ष प्राप्त करना चाहता है, और जो इच्छा इच्छा कौन सी? संसार के सुख भोग की इच्छा, उस भय और क्रोध से सर्वथा रहित है, वह मुनि ही मुक्त है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलू नहीं। नारायण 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 नारायण।